नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं खोजबीन लाइव टीवी के माध्यम से। Mahindra का Bolero, यह एक सफल गाड़ी है, आप इसे खरीद सकते हैं। ऐसे अक्सर लोगों की मान्यता होती है कि गाड़ियाँ सेकेंड हैंड लेने से फ़ायदा होता है, कारण कि सेकेंड हैंड गाड़ी जब होगी तो उसमें कम लॉस जाता है, नुकसान कम होता है। जी हाँ दोस्तों, देख रहे हैं शान की सवारी, सफल गाड़ी Bolero एस एल एक्स। और जब भी गाड़ी को ख़रीदें तो उसके पेपर को ठीक से देख लें, पेपर चेक कर लें। और ख़ासकर अगर गाड़ियाँ जैसे बिहार के रहने वाले हों तो बिहार की गाड़ी ख़रीदें, उत्तर प्रदेश के रहने वाले हों तो उत्तर प्रदेश की गाड़ी ख़रीदें। ऐसे गाड़ियों का ट्रांसफ़र भी होता है, लेकिन ट्रांसफ़र की प्रक्रिया थोड़ी जटिल है। देख सकते हैं इस गाड़ी में हम शीशे के बाहर से दिखा रहे हैं आपको, आगे मालिक बैठने के लिए सिंगल सीट है। और वहीं पत्ती वाली गाड़ियाँ लेते हैं आप तो पहले दोनों सीट सटे होते थे, अभी भी सटे होते हैं। हालांकि कई वैरायटी गाड़ियाँ निकल चुकी है। इसमें डी आई टर्बो इंजन का इस्तेमाल किया गया है। और आप देख रहे हैं Bolero एस एल एक्स गाड़ी। जब भी गाड़ी ख़रीदें उसके टायर ट्यूब को देख लें, उसकी हालत सही हालत हो। और गाड़ी ख़रीदने से पहले आप ये ख्याल करें कि गाड़ी का पेपर सही हो। और ये देख सकते हैं पीछे स्टेपनी लगा होता है, स्टेपनी भी देख लें। कुछ सेकेंड हैंड गाड़ी बेचने वाले मालिक स्टेपनी काफ़ी ख़राब रखते हैं। स्टेपनी का मतलब होता है कभी अगर रास्ते में चक्का पंचर हो जाए तो आप इस स्टेपनी को निकाल कर लगाएं और आगे चलकर तुरंत जहां ये मैकेनिक मिले वहां अपने पंचर टायर को बनवा लें। मैं दिखा रहा हूं आपको एस एल एक्स एक गाड़ी, Bolero सफल गाड़ी है, शान की सवारी है, Bolero एस एल एक्स। और अगर आप Bolero गाड़ी ख़रीदना चाहते हैं तो आप कॉल करें चौरानवे तीस नब्बे तिरासी पचहत्तर। शान की सवारी Bolero गाड़ी ख़रीदने में कहीं भी नुकसान नहीं है। ऐसे गाड़ियों का मॉडल, मॉडल यानी ये गाड़ी कब रिलीज हुई है कंपनी से। कभी-कभी दिसंबर की गाड़ियाँ, जैसे दिसंबर 2017 की गाड़ी भी कोई पूछे कौन सा मॉडल है तो 17 कहना पड़ेगा। लेकिन दिसंबर वही पाँच दिन रुक जाएं और जनवरी में गाड़ी ख़रीदते हैं। अगर आप 30 दिसंबर को 31 को ख़रीदते हैं तो दिसंबर मॉडल ही कहलाएगा, 17 मॉडल हो जाएगा। वहीं अगर 1 जनवरी को रिलीज़ कराते हैं तो 18 मॉडल हो जाएगा, यानी कि 18 में इस गाड़ी को ख़रीदी गई है। और आप सभी बड़ी सोच समझ के इंजन की हालत देखें और गाड़ी ख़रीदते समय ख्याल करें इसका मीटर, तेल का मीटर, किलोमीटर, ये सारे मीटर सही हैं कि नहीं हैं। अगर गाड़ी में स्टूडियो डेक है तो उसकी क्वालिटी क्या है, बॉक्स कैसा है, साइड मिरर कैसा है, और गाड़ी से या इंजन से कहीं मोबिल लीकेज तो नहीं करता है। इन सारी बातों का ख्याल करें। और ऐसे अगल-बगल कोई अगर विशेषज्ञ हो तो उनकी राय लें। और ख़ास करके ये देख सकते हैं आप टायर, एम आर एफ का टायर भी सीएट का टायर भी काफ़ी अच्छा है, टायर की हालत भी काफ़ी अच्छी है, तो इस गाड़ी को ख़रीद सकते हैं। जी हाँ, Bolero शान की सवारी हर गाड़ी नहीं खरीदें, क्योंकि आजकल मार्केट वैल्यू बहुत सारी गाड़ियों का ख़त्म है। आज के दौर में भी सफल गाड़ी है। अगर आप देहाती इलाके में रहते हैं तो ख़ास करके Bolero ही ख़रीदें। शहर के लोग तो कार से भी काम चलाते हैं, लेकिन अगर आप देहाती इलाके में रहते हैं, जंगली पथरीली पहाड़ी रास्ता हो, तो वहाँ पे छोटी गाड़ी, छोटे चक्के वाली गाड़ी से दिक्कत होती है। हालांकि अब कार कंपनियां भी होशियार हो गई है और बड़े-बड़े चक्के बना रही है। फ़िलहाल हम बता रहे थे आपको Bolero शान की सवारी। Bolero गाड़ी खरीद सकते हैं और Bolero गाड़ी ख़रीदने से पहले आप एक बार ज़रूर विशेषज्ञ की राय लें और देखें। यहाँ पे जैसा कि आराम से इन सीटों पे यूँ तो चार लोग बैठ जाते हैं, पांच लोग बैठ जाते हैं, लेकिन तीन लोग बड़ी आसानी से बैठ सकते हैं। और पीछे आपके केयर टेकर जो आपके नौकर सेवक सहयोगी हैं, एक एक लोग पीछे लगेज भी रख सकते हैं। काफ़ी स्पेस स्पेसफुल गाड़ी Bolero एस एल एक्स। इस गाड़ी में आपको कार की अनुभूति होगी, ज़रा भी जर्किंग नहीं होती है। वहीं Bolero जो पत्ती वाली गाड़ी है उसमें बहुत ही दिक्कत होती है। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा वीडियो। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल देखें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और देख सकते हैं आप शीशे पे लिखा, इसके माध्यम से भी आप पढ़कर गाड़ी की क्वालिटी को पढ़ सकते हैं कि गाड़ी कब का है, किस मॉडल का है। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं शान की सवारी Bolero एस एल एक्स और Bolero एस एल एक्स की सवारी की बात ही कुछ और है। और आज भी खरीदें। ये वीडियो दिसंबर 2017 का दिखाया जा रहा है। एक दिसंबर विश्व एड्स दिवस आज है। जी हाँ, एक दिसंबर को आपको दिखाया जा रहा है ये। आप देखें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा वीडियो। और किसी को भी ख़रीदने की राय Bolero ही दें। Bolero Mahindra की गाड़ी है, सफल गाड़ी है और कहीं से भी इसकी दिक्कत नहीं है। धन्यवाद। किसी तरह की असुविधा हो तो आप हमारे हेल्पलाइन पे कॉल करें। स्वरांजलि सेवा संस्थान ट्रस्ट हेल्पलाइन चौरानवे तीस नब्बे तिरासी पचहत्तर। Bolero ही खरीदें।